जय हिंद दोस्तों, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत एक बड़ी अपडेट के साथ आपके समक्ष उपस्थित हूं दोस्तों। और ये जो अपडेट है झारखंड सहायक आचार्य भर्ती से संबंधित निकल के आई है। आज का बड़ी अपडेट है ये, और ये एक जो है अपडेट ऐसा है जिसका जो है लाखों अभ्यर्थीगण इंतज़ार कर रही सब जो है एक परिणाम का, यानी झारखंड सहायक आचार्य भर्ती परिणाम का जो इंतज़ार हो रहा है। तो उसी बीच जो है एक बड़ी अपडेट निकल के आई है कि हाईकोर्ट ने जो है सहायक आचार्य नियुक्ति पर जो है आज सुनवाई हुई है। अब आपको लगा होगा कि हाईकोर्ट में ये कौन सा सहायक आचार्य पर जो है नियुक्ति पर कैसा सुनवाई हुआ है। तो जी हाँ दोस्तों, आज हियरिंग था कोर्ट में, हाई कोर्ट में जो है हियरिंग था, सहायक आचार्य नियुक्ति को लेकर जो है आज सुनवाई हुई है। तो देखिए मामला कुछ इस प्रकार रहा है कि आपका यहाँ अगर आप देखेंगे तो हाईकोर्ट ने सहायक आचार्य नियुक्ति में हो भाषा की पूर्ण परीक्षा पर मांगा जवाब। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि परीक्षा जब यहाँ पे कंडक्ट हुई थी सहायक आचार्य की, तो उस समय क्या था कि हो भाषा जो क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा है उस पर जो परीक्षा कंडक्ट हुई थी, तो उसी से संबंधित जो है अभ्यर्थियों ने जो है यहाँ पे केस किया था। देखिए इसमें पूरा ब्यौरा आपको समझ में आएगा कि झारखंड हाईकोर्ट में सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा में क्षेत्रीय भाषा हो की पूर्ण परीक्षा को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने मामले की सुनवाई करते हुए राज्य सरकार और जेएसएससी से जवाब मांगा। अदालत ने शपथ जो है, देखिए ध्यान से, शपथ पत्र के माध्यम से चार सप्ताह के अंदर जवाब दाखिल करने का निर्देश यहाँ पे दे दिया है। मालूम हो कि कि महेंद्र लुगाई व अन्य ने याचिका दायर करके हो भाषा की पूर्ण परीक्षा कराने की मांग की है। याचिकाकर्ताओं ने कहा है कि जेएसएससी ने 15 जून 2024 को, ध्यान दीजिएगा, 15 जून 2024 को जो परीक्षा हुई थी, सहायक आचार्य परीक्षा के तहत हो भाषा की परीक्षा ली गई थी। परीक्षा में कक्षा एक से पाँचवीं तक के सवाल पूछे जाने चाहिए थे, लेकिन परीक्षा में मिले प्रश्न पत्र में कक्षा छठी से आठवीं तक के सिलेबस से करीब पचहत्तर परसेंट सवाल पूछे गए थे। जेएसएससी के विज्ञापन में भी कक्षा एक से पाँच तक के सिलेबस से ही सवाल पूछे जाने की बात कही गई थी। ऐसे में युक्त परीक्षा को रद्द करते हुए हो भाषा की पूर्ण परीक्षा लेने का आदेश देने का आग्रह अदालत से किया गया है। यानी आप यहाँ पे समझ गए हैं कि मैटर क्या था कि जो परीक्षा आपकी हो भाषा की हुई थी वन टू फिफ्थ के लिए, तो उसमें जो है सेवेंटी फाइव परसेंट जो आपका सिलेबस जो था आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चंस पूछा गया था। और ये आउट ऑफ सिलेबस कैसा था, ये आपका सिक्स टू एट वाले सिलेबस से जो है पूछ लिया गया था। तो इस मामले को लेकर जो है इस तरह के जो है यहाँ पे कैंडिडेट हाई कोर्ट केस किए हैं।
और आउट ऑफ सिलेबस के बेसिस पर यहाँ पे बोला गया है कि फिर से जो है ये परीक्षा कंडक्ट कराई जाए। अब मामला ये है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक तरफ तो परिणाम का इंतज़ार हो रहा है और दूसरी ओर यहाँ पे उसी समय तो बहुत सारे कैंडिडेट उस समय फ्रस्ट्रेट थे जब ये परीक्षा कंडक्ट हुई थी, जिसमें 75 परसेंट आउट ऑफ सिलेबस आया था। और इस तरह अगर देखा जाए तो सिर्फ हो भाषा की नहीं, कुड़माली में भी ऐसे देखने को मिला था और तमाम जो है क्षेत्रीय जनजातीय भाषा में ये चीज़ें देखने को मिली थी। अब देखिए उसी केस का जो है इस मैटर को लेकर सुनवाई हुई है। अब देखिए चार सप्ताह के जो है अंदर जो है जवाब दाखिल करने का जो है निर्देश दिया है अदालत ने। तो अब देखिए आगे का क्या हो सकता है, लेकिन परिणाम की अगर बात करें तो आपको मालूम ही है जेटेट वर्सेस सीटेट केस का जो है यहाँ पे परिणाम को जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है यहाँ पे रिजर्व रख लिया गया है। अब वो अगर यहाँ पे परिणाम अगर यहाँ पे डिक्लेयर कर भी देते हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट अगर जो जजमेंट को रिजर्व रखा है उसको अगर यहाँ पे डिक्लेयर कर देते हैं, फिर भी जो है परिणाम अभी नहीं आ सकता क्योंकि आचार संहिता लगी हुई है। तो अब तो परिणाम जो है आपका गवर्नमेंट यहाँ बनने के बाद ही आएगी, यानी न्यू ईयर जो है आपकी यहाँ पे परिणाम जारी होगी। तो यही थी दोस्तों अभी की अपडेट। Thanks for watching.